आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं सभी का। हमारा क्वेश्चन दे रखा है, धनात्मक तथा ऋणात्मक विचलन वाले अनादर्श विलयनों में कोई दो अंतर लिखिए, ठीक है, ओके। ये पहला क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन कह रहा है उसी जगह चार ग्राम NaOH 250 ml जलीय विलयन में घुले हैं, ठीक, विलयन की नॉर्मलता ज्ञात कीजिए, ठीक है, क्या विलयन की नॉर्मलता ज्ञात कीजिए, ओके, ठीक है। अब देखो यहाँ पे जो हमारा क्वेश्चन दे रखा है वहां पे कह रहा है, पहला कह रहा है, क्या कह रहा है, पहला कह रहा है कि जो है धनात्मक तथा ऋणात्मक विचलन वाले अनादर्श विलयनों में दो अंतर लिखिए, ठीक है, बिल्कुल। तो यहाँ पे सबसे पहले हम क्या धनात्मक विचलन वाले की बात कर रहे हैं, ठीक है। सबसे पहले हम इधर लिख लेते हैं धनात्मक विचलन, ठीक है, धनात्मक विचलन, ओके, ठीक है दोस्तों। एक जगह धनात्मक विचलन, दूसरी जगह क्या लिखते हैं हम, हम दूसरी जगह लिख लेते हैं ऋणात्मक विचलन, ठीक, ओके, क्या ऋणात्मक विचलन, ठीक, ओके दोस्तों। अब हम क्या करते हैं कि इसको यहाँ पे डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है, ओके, और फिर अपना जो है पॉइंट लिख लेते हैं यहीं पे, ठीक है, बिल्कुल सारणीबद्ध तरीके से हम इसको समझते हैं, ठीक है, ओके। अब पहला पॉइंट जो है हमारा धनात्मक विचलन का वो क्या है कि विलयन का मापित वाष्प दाब राउल्ट के नियम से अपेक्षित वाष्प दाब से अधिक होता है। क्या मैं बोल रहा हूं कि विलयन, ठीक, मैं लिख देता हूं, थोड़ा टाइम कम लगेगा, फिर आपको समझा देता हूं, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने लिख दिया है धनात्मक विचलन और ऋणात्मक विचलन वाले अनादर्श विलयनों के बीच में दो अंतर। पहला अंतर क्या है कि विलयन का मापित वाष्प दाब राउल्ट के नियम से अपेक्षित वाष्प दाब से अधिक होता है, ठीक है, बिल्कुल। धनात्मक विलयन मैंने क्या बताया कि विलयन का मापित वाष्प दाब और जो राउल्ट के नियम के आधार पर जो वाष्प दाब माप किया जाता है उससे अधिक होता है। जबकि ऋणात्मक विचलन में क्या होता है, विलयन का मापित वाष्प दाब, ठीक है, राउल्ट के नियम से अपेक्षित वाष्प दाब से कम होता है, ठीक है, बिल्कुल। दूसरा पॉइंट उसी जगह कह रहे हैं कि विलयन का वाष्प दाब बढ़ जाता है, ठीक है, क्यों? क्योंकि जब विलयन के जो घटक होते हैं जैसे ए और बी के अणुओं के मध्य आकर्षण शुद्ध घटकों में अणुओं के मध्य आकर्षण के अपेक्षा दुर्लभ होते हैं, तो क्या होता है कि विलयन के घटकों के पलायन की प्रवृत्ति अधिक होते हैं, जिसके फलस्वरूप, ठीक, वाष्प दाब अधिक हो जाता है। मैं क्या बोला कि विलयन में उसके घटकों के, मतलब जो उसके घटकों के अणुओं के मध्य आकर्षण शुद्ध घटकों के आकर्षण की अपेक्षा दुर्लभ होता है, ठीक है, बिल्कुल। तो अब शुद्ध घटकों की अपेक्षा अधिक होता है, ठीक है, तो जिसके फलस्वरूप क्या होता है कि उस उ, उ, मतलब सॉरी एक मिनट, उसके पलायन की प्रवृत्ति अधिक हो जाती है, मतलब उसके घटकों के पलायन की प्रवृत्ति अधिक हो जाती है, ठीक है, बिल्कुल। इसी वजह से क्या होता है, यहाँ पे विलयन का वाष्पदाब बढ़ जाता है। क्यों? क्योंकि उसके घटकों के पलायन की जो है पलायन के प्रवृत्ति अधिक हो जाती है, ठीक है। अब इसी जगह कह रहा है कि विलयन का वाष्पदाब कम हो जाता है क्योंकि वहां पे क्या होता है, घटकों के पलायन की प्रवृत्ति कम हो जाती है, इसी वजह से तो क्या होता है, वाष्पदाब कम हो जाता है, ठीक है, बिल्कुल। ये हमारा हो गया आ, पहले का पहला क्वेश्चन जो हमारा आ है उसका ये सोल्यूशन हो गया। दूसरा कह रहा है कि चार ग्राम, ठीक है, बिल्कुल। दूसरा क्या कह रहा है कि चार ग्राम, ठीक है, चार ग्राम NaOH 225 ml जलीय विलयन में घुले हैं। मैं क्या कह रहा हूं, कह रहा है कि चार ग्राम, ठीक, NaOH, ठीक है, चार ग्राम NaOH 225 ml जलीय विलयन में घुले हैं। किसमें? 250 ml, सॉरी 250 ml जलीय विलयन, ठीक है, 250 ml जलीय विलयन में घुले हैं, ठीक है। तो विलयन की नॉर्मलता ज्ञात कीजिए, ठीक है, बिल्कुल। तो यहाँ पे क्या कह रहा है, विलयन की नॉर्मलता। तो यहाँ पे हमें विलयन की नॉर्मलता का फॉर्मूला पता होना चाहिए। विलयन की नॉर्मलता का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों? विलयन की नॉर्मलता का फॉर्मूला होता है नॉर्मलता, ठीक, नॉर्मलता, ठीक है, ओके, क्या नॉर्मलता इक्वल टू, ठीक, W into one thousand divide by E into V, ठीक है, ओके। ये फार्मूला हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इसको हाईलाइट करके हम बॉक्स में कवर अप कर लेते हैं, ठीक है, बिल्कुल, ओके, ठीक है दोस्तों। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब आप यहाँ पे बताओ कि जो जो हमारा W है, स्मॉल w, ये क्या है? स्मॉल w है हमारा विलेय का भार, क्या है? विलेय का भार, ठीक है, ओके दोस्तों। और जो हमारा स्मॉल ए ई है, ये क्या है? ये है विलेय का तुल्यांकी भार, क्या है? विलेय का तुल्यांकी भार, ठीक है, विलेय का तुल्यांकी भार, ठीक है, ओके दोस्तों। और जो हमारा कैपिटल V है वो क्या है? विलयन का आयतन, क्या है? विलयन का आयतन, ठीक है, ओके दोस्तों। तो यहाँ पे ये हमारा क्या हो गया, W विलेय का भार, स्मॉल ई विलेय का तुल्यांकी भार, कैपिटल V विलयन का आयतन, ठीक है, ओके। अब हम क्या करते हैं, तो यहाँ पे हम फॉर्मूला अपना पुटअप करते हैं। तो यहाँ पे हमारी नॉर्मलता जब हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, नॉर्मलता जब हम कैलकुलेट करेंगे तो देख लेते हैं हमारा स्मॉल w, ठीक, कितना, चार ग्राम NaOH। NaOH हमारा क्या है, NaOH दोस्तों हमारा क्या है, NaOH यहाँ पे हमारा क्या है, जो है विलेय, विलेय है NaOH, ठीक है। तो यहाँ पे विलेय का भार हम यहाँ पे लिख लेते हैं चार इंटू वन थाउजेंड, ठीक है, डिवाइड बाई, अब जो है हमारा क्या, यहाँ पे विलेय का तुल्यांकी भार तो NaOH का तुल्यांकी भार हमें निकालना पड़ेगा। तो स्मॉल ई क्या है? NaOH का तुल्यांकी भार, ठीक? NaOH का तुल्यांकी भार तो NaOH का तुल्यांकी भार क्या हो जाएगा? आप बताओ, तुल्यांकी भार हो जाएगा अणुभार बटे एन फैक्टर, क्या हो जाएगा? अणुभार बटे एन फैक्टर, ठीक है, ओके। अब NaOH, ठीक है, ओके, NaOH का आप जो है यहाँ पे अणुभार निकालिए। तो जब NaOH का अणुभार हम देखते हैं कितना जाता है, NaOH का अणुभार आ जाता है 40, ठीक है, 40 ग्राम, और एन फैक्टर NaOH के लिए 1 आ जाता है। तो यहाँ पे हमारा कितना आ जाएगा ये 40 बटे एक बराबर 40 ग्राम, ठीक है। तुल्यांकी भार कितना आ गया 40 ग्राम। तो यहाँ पे हम तुल्यांकी भार की वैल्यू पुटअप कर देते हैं, कितना 40, ओके, इंटू आयतन कितना 250 ml, ठीक है, 250 ml में आयतन रखते हैं। यहाँ पे याद रखिएगा ये विलयन का आयतन किसमें है, ml में, जो यहाँ पे रखा गया है, ओके, ठीक है। अब जब इसे हम कैलकुलेट करेंगे तो ऐसे जब कैलकुलेट करते हैं दोस्तों तो हमारा कितना निकल के आता है 4, इसको जब कैलकुलेट करते हैं तो हमारा निकल के आ जाता है कितना जीरो पॉइंट क्या जीरो पॉइंट फोर, ठीक, जीरो पॉइंट फोर एन इतना निकल के आता है। तो हमारी नॉर्मलता कितनी निकल के आती है, हमारी नॉर्मलता दोस्तों यहाँ पे निकल के आ जाती है जीरो पॉइंट फोर एन नॉर्मल, ठीक है, बिल्कुल इतनी हमारी नॉर्मलता निकल के आ जाती है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने अपने दोनों क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है, ठीक है। इसे हम अपने आंसर को बॉक्स में कवर अप कर देते हैं। पहले मैंने धनात्मक विचलन प्रदर्शित और ऋणात्मक विचलन के अंतर दिया, अंतर बताया, फिर नॉर्मलता का फॉर्मूला यहाँ पे बताया, इंपॉर्टेंट फॉर्मूला इसे डाल लीजिए, ठीक है। बाकी पूरा क्वेश्चन मैंने डिस्क्राइब कर दिया। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ ये पूरा क्वेश्चन आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।